The school of physics के लाइव क्लास में आप सभी का स्वागत है। पिछले क्लास में हम लोगों ने Electrostatics के थर्ड चैप्टर capacitor को शुरू किया था, जिसमें हमने capacitor के डिफरेंट टाइप्स पढ़े थे, parallel plate capacitor, spherical plate capacitor and cylindrical plate capacitor. जिस इसके बाद हमने एक पढ़ा था कि Capacitance किसे कहते हैं, उसका डेफिनेशन क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, एसआई यूनिट, डायमेंशन फॉर्मूला, ये सब हमने पढ़ लिया था। आज हम लोग PARALLEL PLATE CAPACITOR के Capacitance का एक्सप्रेशन प्रूफ करेंगे, लेकिन उससे पहले एक इम्पोर्टेंट सूचना। The school of physics की तरफ से एक ऑनलाइन टेस्ट आयोजित किया जा रहा है। यह टेस्ट शुरू होगा 20 मई 2020 को सुबह के 8 बजे और इसका अंतिम दिन है 23 मई 2020 शाम के 6 बजे तक। आप कैसे भाग ले सकते हैं? तो आपको YouTube के माध्यम से, Facebook के माध्यम से, व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से एक लिंक भेजा जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक क्वेश्चन आपके सामने निकल कर आएगा। उस क्वेश्चन में तीन सेक्शन होंगे। फर्स्ट सेक्शन में आप अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, बेसिक इंफॉर्मेशन डाल के, आपका नाम, आपका ईमेल आईडी, बस कुछ बेसिक्स इंफॉर्मेशन के साथ आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे। उसके सेकंड सेशन में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप। वो क्वेश्चन आपके Electrostatics, Electrostatics के first chapter electric charge and field से रिलेटेड होगा। आप उस क्वेश्चन में ऑप्शन वाइज बना सकते हैं। इसके लिए आपके पास समय होगा 20 मई से लेकर के 23 मई तक, 3 दिन के अंदर, अप्रॉक्स 4 दिन के अंदर आप उस क्वेश्चन को सबमिट कर सकते हैं। कोई भी आदमी एक ईमेल आईडी से लॉगिन करने के बाद केवल एक बार आंसर सबमिट कर सकते हैं। उस सेशन में क्वेश्चन सेकेंड सेशन में होगा। थर्ड सेशन में आपके लिए फीडबैक क्वेश्चन होंगे, जिसका जवाब देना मैंडेटरी नहीं है, वो आप, वो ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो उस क्वेश्चन को जवाब दे सकते हैं, क्वेश्चन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो उस क्वेश्चन को लीव करके आगे बढ़ के सबमिट कर सकते हैं।
छः बजे के बाद, तेईस मई छः बजे के बाद आप क्वेश्चन का जवाब देने में सक्षम नहीं होंगे, रिस्पांस बंद हो जाएगा। चौबीस मई को दिन में बारह बजे रिजल्ट घोषित किया जाएगा, जिसका पीडीएफ टॉप टेन बच्चों का पीडीएफ या टॉप फाइव बच्चों का पीडीएफ यूट्यूब चैनल, Facebook और व्हाट्सएप ग्रुप में भेजा जाएगा। आप अपना रिजल्ट वहां से देख सकते हैं। ये था कुछ बेसिक जानकारी। जो लोग इस ऑनलाइन टेस्ट में भाग लेना चाहते हैं वो यूट्यूब पर आकर के कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट करेंगे, अपना व्हाट्सएप नंबर भी डाल सकते हैं, या नहीं तो हमें ईमेल करेंगे, या फिर Facebook पेज पर जाकर हमें मैसेज करेंगे। ये आपके लिए ऑप्शन है। हम 20 मई 2020 को सुबह आठ बजे Facebook, व्हाट्सएप, यूट्यूब हर जगह लिंक प्रोवाइड कर देंगे। आप उस लिंक पर जा कर के इस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री होगा, आपके कोई फीस नहीं लगेगा। इस टेस्ट के लिए कोई भी फी नहीं रखा गया है, बिल्कुल फ्री टेस्ट है, ओपन टेस्ट है। जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं वो तो भाग लेंगे ही, जो कंपटीशन के तैयारी में लगे हैं, जैसे जेईई मेन का एग्ज़ाम होने वाला है जुलाई में, NEET का एग्ज़ाम होने वाला है जुलाई में, लास्ट जुलाई में NEET का भी एग्ज़ाम होगा, तो वो बच्चे भी इस टेस्ट में भाग लेंगे। उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। कॉम्पिटिटिव लेवल के साथ साथ बोर्ड लेवल का भी ध्यान रखा गया है इस टेस्ट में, तो आप टेस्ट में ज़रूर भाग लें। टेस्ट बिल्कुल ऑनलाइन होगा, आप अपने घर से दे सकते हैं, आप अपने मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट का उपयोग कर इस टेस्ट में भाग लीजिए। टेस्ट के लिए टाइमिंग चार दिन का है, यानी आप अपने सुविधा अनुसार कभी भी इस टेस्ट को दे सकते हैं। तो ये थी कुछ बेसिक्स जानकारी। आगे की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको डेली न्यू न्यू खबर मिलते रहेंगे। या आप Facebook पेज पर भी जा सकते हैं, Facebook पेज है the school of physics. आइए अब हम लोग टॉपिक पर बात करेंगे। हमारा टॉपिक था, देखिए ये लिंक है, कुछ इसी प्रकार का लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इस लिंक पर जैसे ही जाएंगे आपको एक ओपन पेज ओपन हो जाएगा, जिस पर रजिस्ट्रेशन का सेक्शन आएगा, उसके नेक्स्ट सेक्शन में टेस्ट का सेक्शन आएगा और उसके लास्ट में फीडबैक। तो वो टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ये लिंक स्टार्ट होगा 20 मई को सुबह में 8 बजे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है, आ, हमारा टॉपिक है capacitance of parallel plate capacitor. हम जानते हैं PARALLEL PLATE CAPACITOR किसे कहेंगे, तो जब दो प्लेट एक दूसरे के पैरेलल रखा जाए, एक पर पॉजिटिव चार्ज और दूसरे पर नेगेटिव चार्ज हो, तो उसको कहते हैं PARALLEL PLATE CAPACITOR। एक बार फिगर ध्यान से देखिए, ये है PARALLEL PLATE CAPACITOR का डायग्राम। दो प्लेट है, एक पॉजिटिव प्लेट और दूसरा नेगेटिव प्लेट, दोनों के बीच का डिस्टेंस रखा गया है d। अच्छा, यहाँ पर दिख रहा होगा दो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी E1 और E2। तो आप जानते हैं कोई पॉजिटिव प्लेट हो, प्लेन सीट हो, तो उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड होता है सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट, और चूंकि ये पॉजिटिव प्लेट है तो इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगा वो प्लस चार्ज से दूर की ओर होगा। सिमिलरली इस नेगेटिव प्लेट के कारण भी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड होगा सिग्मा बाय टू एप्सिलॉन नॉट। यहाँ क्या होगा, टू एप्सिलॉन नॉट, और इसका भी डायरेक्शन आप जानते हैं माइनस चार्ज में माइनस चार्ज की ओर होता है, तो डायरेक्शन क्या हो जाएगा, from plus to minus plate. तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कोई पूछे inside the capacitor, parallel plate capacitor, तो ये हो जाएगा E one plus E two, यानी sigma by two epsilon naught plus sigma by two epsilon naught. उसको ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। आइए अब इसका कैलकुलेशन देखते हैं। लिखा गया है let us consider a parallel plate capacitor of plate area A, separation between plates D and surface charge density sigma. हम जानते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होता है, सिग्मा, जिसका मतलब होता है चार्ज पर यूनिट एरिया। तो एरिया, प्लेट एरिया कितना है, ए, तो charge Q by area A is equal to sigma. Okay, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमारे पास क्या आ जाएगा, sigma by two epsilon naught plus sigma by two epsilon naught equal to sigma by epsilon naught. ये इक्वेशन फर्स्ट। अब हमें Capacitance निकालना है, तो Capacitance का फॉर्मूला आप जानते हैं, पिछले क्लास में हमने पढ़ा था, capacitance equal to charge per unit potential difference, यानी कि Q बाई V। तो अगर हमारे पास V का मैग्नीट्यूड निकल के आ जाए तो C निकालना आसान है। तो अब हम लोग सबसे पहले V का मैग्नीट्यूड निकालेंगे। तो पोटेंशियल डिफरेंस होता क्या है, ये होता क्या है, वर्क डन। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, वर्क डन किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक पॉइंट से किसी पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में। प्लस वन चार्ज को अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेकर जाते हैं तो उसमें जो वर्क करना पड़ेगा वो क्या कहलाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस यानी V। तब हम लोग पहले W निकालेंगे जो कि बराबर होगा V के। देखिए, since work done in bringing a unit positive charge from positive plate to negative plate, यानी पॉजिटिव प्लेट से नेगेटिव प्लेट तक ले जाने में एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को वर्क करना पड़ेगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। ये बेसिक फॉर्मूला है वर्क डन का, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब फोर्स कितना होगा, तो F बराबर जानते हैं क्या होता है, क्यू ई। क्या होगा, Q E. Force equal to क्या हो जाएगा, क्यू ई। क्यू कितना है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज है। यूनिट पॉजिटिव चार्ज का मतलब है प्लस वन, तो चार्ज का magnitude plus one into E. ठीक है, देखिए फोर्स F इक्वल टू क्या लगा दिए, plus one into E into D. E का वैल्यू पता है sigma by epsilon naught into D. तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाएगा, देखिए V equal to sigma by epsilon naught into D, जो वर्क डन निकला वही हो जाएगा हमारा पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन प्लेट्स। अब सिग्मा इक्वल टू जानते हैं क्या होता है, Q बाई ए। क्या होगा, Q बाई ए। तो sigma equal to Q by A by epsilon naught into D. तो हमारा क्या निकल के आ गया, sigma by epsilon naught into D का magnitude Q by A epsilon naught into D. अब Capacitance C बराबर होता है Q by V। Q जो Q होगा चार्ज ऑफ प्लेट। अब V का वैल्यू, तो V का वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ से इस V का वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, Q से Q कैंसिल हो जाएगा, ये एप्सिलॉन नॉट ऊपर चला जाएगा, तो निकल के क्या आ गया, A epsilon naught by D, यानी Capacitance क्या हो गया, A epsilon naught by D. अब यहाँ पर दो बात ध्यान देने वाली बात है, ये जो C है यानी Capacitance है ये D के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, C inversely proportional to D। इसका मतलब क्या होता है कि अगर D इंक्रीज करे, D का वैल्यू इंक्रीज करे यानी दो प्लेट के सेपरेशन को बढ़ाया जाए तो Capacitance डिक्रीज करेगा। Capacitance क्या होगा, डिक्रीज करेगा। ये था Capacitance और डिस्टेंस के बीच रिलेशन। इसके बाद एक और रिलेशन आपको दिख रहा है C और A में। C डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है A का, यानी कि एरिया ऑफ प्लेट इंक्रीज करेगा, एरिया इंक्रीज करे तो Capacitance डिक्रीज करेगा।
रिलेशन समझ में आ रहा होगा, Capacitance तब इंक्रीज करता है जब एरिया को इंक्रीज करेंगे या डिस्टेंस को डिक्रीज करेंगे। ओके, इसके अलावा एक और रिलेशन है, Capacitance सी डिपेंड करता है इस एप्सिलॉन नॉट पे। किस पर? एप्सिलॉन नॉट पर। एप्सिलॉन नॉट क्या होता है? परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। अगर दो प्लेट के बीच कुछ भी ना रखा जाए यानी वैक्यूम हो, तो यहाँ फॉर्मूला में आता है एप्सिलॉन नॉट जो कि कांस्टेंट होगा। लेकिन अगर दो प्लेट Capacitance, अगर एक capacitor का फिगर बनाया जाए, ये capacitor का डायग्राम है, ये पॉजिटिव प्लेट हो गया और ये नेगेटिव प्लेट है, और इस दोनों प्लेट के बीच अगर कोई मीडियम डाल दिया जाए, ये मीडियम से भर दिया जाए, तो इस मीडियम का कुछ ना कुछ परमिटिविटी होगा जिसको कहते हैं एप्सिलॉन। क्या कहते हैं? एप्सिलॉन। इस एप्सिलॉन के वैल्यू पर डिपेंड करेगा Capacitance. सी डिपेंड करेगा किस पर? इस एप्सिलॉन के वैल्यू पर। तो यहाँ से Capacitance वेरी करता है। हम देख रहे हैं कि capacitance of a parallel plate capacitor varies with different quantity. अलग अलग क्वांटिटी के साथ Capacitance अलग अलग तरीके से वेरी करता है, जिसके बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में प्रॉपर एक टॉपिक के साथ पढ़ेंगे कि Capacitance एरिया, डिस्टेंस या फिर मीडियम या किसी अदर चार्ज पे कैसे डिपेंड करता है, किस तरह से वेरी करता है, इसके लिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आज हम लोगों ने सीखा PARALLEL PLATE CAPACITOR का Capacitance निकालना, और सबसे ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट बात हमने बताया कि जो ऑनलाइन टेस्ट होगा उस ऑनलाइन टेस्ट में आप लोग भाग ले सकते हैं सुबह से। इस बात को भूलना बिल्कुल भी नहीं है। 20 तारीख को सुबह 8 बजे से 23 मई के शाम 6 बजे तक आप टेस्ट में भाग लेंगे, सबमिट करेंगे ज़रूर। जो लोग NEET, JEE Main या 12th Board की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है, तो वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और Facebook पेज और यूट्यूब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताएँ कि कितने लोग इस टेस्ट को देने जा रहे हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। Thank you.